एफोरिजाम 91, केस टेकिंग में रोगी द्वारा अन ओशितियों के सेवन के परणामों की जानकारी आवशक है, ये प्रिश्ण है, इस प्रिश्ण के उत्तर में डाक्टर हैनिमेन साब ने फरमाया, बड़ा रोचक है, आप बड़ा ध्यान से सुनिये, डाक्टर हैनिमेन यदि चिकिसक को ये पता चल जाए कि रोगी पहले से किसी ओशिदी का सेवन करता रहा है, और उस ओशिदी के सेवन से उसके शरीर में अमुक अमुक लक्षन और तकलीफें उभरी थी, और ओशिदी लेना बंद करने के बाद, कुछ दिन बाद उसमें किस परकार के लक्ष दिर्ष्टी गोचर हुए थे, तो वे रोग के वास्त्रिक अवस्ता का सही परचे प्राप्त कर सकता है, इन सभी बातों को विस्तार के साथ लिख लेना चाहिए, यदि रोगी किसी पुराने रोग से ग्रस्त है, और चिकिसक को दिखाने से पहले किसी ओशिदी का प्रियो रोग करता रहा है, तो ऐसे रोगी को कुछ दिन तक कोई ओशिदी ना दी जानी चाहिए, उसे कोई ऐसी दवा भी खिलाई जा सकती है, जिसकी कोई किरिया नाओ प्लैसी को दी जा सकती है, ऐसा करने से कुछ दिनों के अंदर ही पुरानी बिमारी के सभी लक्षन फिर उव अर्त लक्षन उजागर हो जाएंगे, डाक्टर सरफाल होमोपेथी, बड़ा इंपोर्टेंट चीज है, इसके प्रणाम से योगा की रोग के सभी लक्षन पूरी तरह से उबर आएंगे, और चिकिस्सक के सामने रोग का पूरा संपूर्ण चेत्र उबर आएगा,